प्रेस्ट बेल आइकन अन यूट्यूब और यही दिन भाजपा ने चुना अपनी मीडिया स्टेजी का प्रारूप तैयार करने के लिए पार्टी अध्यक्ष अमिशा ने करीब 500 के करीब स्पोक्सपरसन और भारती जंता पार्टी के जो चहरी माने जाते हैं मीडिया में उनको भारती जंता पार्टी के केंदरी कार्याले में इन्वाइट किया जहां उनकी 7-8 घंटे करीब क्लास ली गई उनको बताया गया कि कैस अपोजिशन को काउंटर किया जाए इसमें कुछ प्रमोख मुद्दे उभर कर आये उन्हें बताया गया है कि कैसे मीडिया को नेरेटिव कैसे उसका चेंज किया जाए अगेस्ट कॉंग्रेस इसमें सबसे पहर प्रमोख मुद्दा था रफाईल जो की कॉंग्रेस ने इसमें बहुत एहम बात ये निकल के आई है कि स्पोक्स पर्सन अब जादा रियक्ट रफाईल पे नहीं करेंगे ऐसा उन्हें सजेशन दिया गया है उन्हें बताया गया है नौट टू रियक्ट ऑन रफाईल इसमें अगर उन्हें कभी रियक्ट करना भी पड़ता है तो उसे हसी में उड़ाएं सेकिंड स्ट्राटेजी भाजपा की जो रहेगी वो यही रहेगी कि राहूल गांदी को कैसे उनकी क्रेडिबिलिटी खतम की जाए कैसे उनकी सीरियसनेस जो ठ्रेडेश थोड़ी बहुत भाजपा को उन्हें काउंटर करने से मिली है ऐसा भाजपा को लगता है उसे खतम किया जाए कैसे राहूल गांदी को एक नॉन सीरियस पॉलिटीशन के रूप में प्रोजेक्ट किया जाए तीसरा प्रमुक बिंदु जो अभर कर आया है वो है नरेंदर मोधी हमेशा से और इस चुनाव में भी भाती जनता पार्टी का ट्रंप फोकस जस्ट अन प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोधी उनकी चवी के उपर काम किया जाए कैसे वो हार्ड वर्किंग प्राइम मिनिस्टर के रूप में जाने जाते हैं जो बहुत कम नीन से काम चलाते हैं and he is 24-7 प्राइम मिनिस्टर इस चवी पर काम किया जाए उनकी ट्रा वाथा बिंदू था, कैसे ट्रांस्पेरेंट सरकार है, गवर्मेंट की जितनी भी अचीवमेंट है, उसे शेर किया जाए जितना हो सके, कॉंग्रेस के पाले में जाके ना खेला जाए, उनके उठाय मुद्दो को ना वेटेश दी जाए, बलकि उन्हें सेंट्रल गवर्मेंट की स्कीम्स को प्रोपेगेट किया जाए, ये सब उन्हें बताया गया, पाचवा और इंपॉर्टेंट बिंदू रहा नमो एप, जो की प्रधान मंत्री का एक फेवरेट प्रजेक्ट है, उनके नाम पर ये एप है, उसमें बतायेगे कि हर साड़े दस बजे सुभ है, न्यूज आइटम अपलोड होती है, मीडिया में पॉजिटिव न्यूज आइटम जो सरकार के बारे में आती हैं, वो अपलोड होती है, उन् अग्या कॉशिक दप्रेंट के लिए